Spark 20 series smartphones.
ये ये बात संविधान के हिसाब से तो हो सकती है, लेकिन व्यवहार के हिसाब से बहुत मुश्किल है। संविधान कहीं भी ये नहीं लिखा है कि किसी राज्य का मुख्यमंत्री अगर किसी मामले में जेल जाता है तो वो जेल से सरकार नहीं चला सकता है, ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं है। लेकिन व्यावहारिक रूप से ये मुश्किल ये है कि एक मुख्यमंत्री को सिर्फ जेल में रहना ही नहीं होगा, सिर्फ फाइलें साइन नहीं करनी होंगी, कैबिनेट की मीटिंग करनी होगी, सचिवों से मुलाकात करनी होगी, अफसरों को ब्रीफ करना होगा, कई फाइलों पे साइन करना होगा, अन्य महकमों के लोगों से भी मुलाकात करनी होगी। सत्तर काम होते हैं। तो ऐसे में क्या हर काम के लिए, अच्छा जो भी काम करना हो आपको अदालत से उसकी परमिशन लेनी होगी। कोई भी आदमी अगर जेल में रहता है या बेल पे भी आता है तो उसे हर काम के लिए अदालत से परमिशन लेनी पड़ती है, उसे विदेश जाना हो उसके लिए भी परमिशन लेनी पड़ती है। और जेल में अगर हैं तो कौन सी फाइल आएगी, अफसरों के साथ मीटिंग होगी, उन तमाम चीजों के लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। तो ऐसा नहीं है कि अदालत हमेशा एक अदालत डेजिग्नेट कर दी जाए कि आप सिर्फ सीएम का मामला देखिएगा, ऐसा भी नहीं होगा। अदालतें छुट्टी पर भी रहेंगी, कुछ इमरजेंसी भी काम होगा। तो ऐसा कैसे होगा? ये कहने में जितना आसान है कि हम जेल से सरकार चला लेंगे, व्यवहारिकता में उतना ही मुश्किल और पेचीदा है, जिसमें वकीलों ने कहा कि ठीक है, संविधान तो इसकी इजाजत देता है, लेकिन व्यावहारिकता की कसौटी पर अगर इसे कसें, संविधान की कसौटी पर यह चीज पास होती है, खरी साबित होती है, लेकिन अगर उसे व्यवहारिकता की कसौटी पर कसें तो मुश्किल होती है कि हर चीज के लिए अदालत के पास आप भागेंगे, अदालत के पास कहाँ इतना समय होगा, इसमें काम डिले होगा। अभी तक तो सरकार कहती थी कि एलजी हमारी फाइल रोक रहे हैं, फिर बाद को तो मामला अदालत तक आएगा कि अदालत ने हमें ऑर्डर देने में देरी कर दी, इसलिए ये काम देर हुआ। तो ये काम कुल मिलाकर बहुत ही पेचीदा है और मुश्किल भरा है, यानी कांटों भरा ताज होगा। इसमें कई चीजें ऐसी हैं कि किस्मत पे उस किस्मत पे उस मुसाफिरे बेकस की रोइए जो बैठ जाए हार कर मंजिल के सामने। जिस मंजिल के लिए हमने इतने सपने संजोए थे, मंजिल जब सामने आई तो उस समय इन्होंने कहा कि हमें अपनी याचिका वापस लेनी है। दबी जबान से यहाँ सुप्रीम कोर्ट के गलियारों में तो चर्चा यही थी कि पीठ में जो जजेस थे उन्हें देखकर शायद arvind kejriwal की लीगल टीम को यह समझ में आ गया कि यहां से राहत मिलना मुश्किल है, क्योंकि हाई कोर्ट ने जिस आधार पर उनको किसी भी तरह की राहत नहीं दी उसे देखते हुए इन्हें लग गया, उन्हें लग गया कि एक बार अगर हमने ब्रह्मास्त्र का इस्तेमाल कर लिया और वो अगर नहीं काम आया तो फिर बाद को मुश्किल होगी। इसलिए उन्होंने सोचा कि ऊपर से नीचे जाने के बजाय नीचे से ऊपर आना ज्यादा श्रेयस्कर है, क्योंकि जब मामला या तो वहीं कोई राहत मिल जाए, वहां नहीं मिलेगी तो एक हाई कोर्ट का भी ऑप्शन होगा, हम सीधा यहां आ जाएंगे तो बाकी सारे ऑप्शन चले जाएंगे। तो इसलिए वो सारी चीजें भी रही होंगी। और दिन भर जितना दोपहर तक मामला सेट होना था वो उतना हाइप हुआ। तो उसमें यही कह सकते हैं जो गालिब ने शेर लिखा था जिसमें उन्होंने कहा था कि थी खबर गर्म की गालिब के उड़ेंगे पर्चे, देखने हम भी गए थे पर तमाशा न हुआ, तो यहाँ तो तमाशा कुछ नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ केजरीवाल पिटिशनर इन पर्सन थे, उन्हें अपनी पैरवी खुद करने आना था, तो उन्हें लगा कि एक अच्छा मौका होगा, यहाँ पर लोगों से, लोगों में एक अच्छा संदेश जाएगा और मैं यहाँ पर जो भी कहना, जैसे सदन में कुछ भी कहते हैं अदालत में भी वो अपनी बातें कह सकेंगे खुलेआम खुलकर। लेकिन बाद को उन्हें लगा कि नहीं, ये मामला कहीं आत्मघाती साबित ना हो जाए, लिहाजा उनके लीगल सलाहकारों ने सलाह दी कि पहले नीचे से आना ही ठीक होगा। और उन्हें मालूम था कि यहाँ से उन्हें राहत मिलने वाली नहीं है, क्योंकि इसमें जजेस को देखकर, पीठ को देखकर उन्हें ये एहसास हो गया था कि यहाँ वो जिद बेकार ही समझो जिसे तुम पा नहीं सकते।